नमस्कार दोस्तों nk furniture में आपका स्वागत है। आज की इस video में हम बनाने वाले हैं ToolBox और वो भी पासवर्ड लॉक के साथ। तो आप इस video को पूरा देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले आप इस video को लाइक कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इस बारह एम एम प्लाई में से तीन तीन इंची की तीन पट्टी कटिंग कर लेते हैं और एक पट्टी कटिंग करने वाले हैं हम ढाई इंची की, क्योंकि ऊपर से हम सिक्स एम एम इसके अंदर ढक्कन लगाने वाले हैं और सिक्स एम एम ऊपर छोड़ने वाले हैं। तो ये लगभग हमारे चारों पीस कट कर तैयार हो चुके हैं, जैसे कि आपको नज़र आ रहे होंगे। और अब हम इन चारों पीस के और दो सिक्स एम एम के लेमिनेट कटिंग कर लेते हैं और उनको प्रेस कर देंगे। तो हम इसके लेमिनेट के ऊपर अपनी सिक्स एम एम को रख कर और इनको पीस की कटिंग कर लेते हैं। तो ये दोनों पीस हमने इसके माइका के कटिंग कर लिए हैं और चार पीस हम कटिंग करने वाले हैं, जो अपन ने तीन इंची की और ढाई इंची की पट्टी काटी थी, तो उसकी भी माइका हम कटिंग कर लेते हैं। तो एक पीस को हम इसके ऊपर रख देंगे और इसी हिसाब से हम चारों पीस को कटिंग कर लेते हैं। लगभग दोस्तों हमारे सारे पीस कट कर तैयार हो चुके हैं और अब हम इसके ऊपर लेमिनेट प्रेस करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हल्का सा फेविकोल डालकर और कंघी की मदद से हम इस फेविकोल को मिक्स कर देंगे और उसके बाद इस लेमिनेट को इसके ऊपर रख कर और हल्का सा हाथ रगड़ देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। तो इसी तरीके से हम सारे पीस को लगाकर और वापस से एब्रो टैप की मदद से इसको प्रेस कर देते हैं। तो ये लगभग हमारे सारे पीस प्रेस हो चुके हैं। जैसे कि दोस्तों हमने सारे पीस की सफाई लगा ली है और अब हम इसमें से अपने ToolBox का माल कटिंग कर लेते हैं। और दोस्तों अगर इस ToolBox की साइज़ की बात करें तो हम इसको बना रहे हैं बारह इंची बाई नौ इंची का। तो हम दो पीस बारह इंची के कटिंग कर लेंगे और दो पीस कटिंग करने वाले हैं आठ इंची के, क्योंकि आठ इंची वाले पीस के दोनों तरफ से अगर बारह एम लगाते हैं तो ये लगभग नौ इंची बाई बारह इंची का ToolBox बन जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हम ये चारों पीस को तैयार कर लेते हैं। लगभग हमारे ये चारों पीस कट कर तैयार हो चुके हैं और अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना ढाई इंची वाला पीस है इसको एक साइड से लेवल करके इस पर पेन से निशान कर देते हैं और उसके बाद जो हमारा सिक्स एम एम का रूटर का बिट आता है इसको रूटर मशीन में टाइट करके और इसके अंदर झिरी निकाल देते हैं। तो हम इस पीस को शिकंजे में पकड़ा लेंगे और जो अपन ने निशान किया था उस जगह इसको सेट करके इन तीनों पीस के हम झिरी निकाल देते हैं। और जो अपना ढाई इंची वाला पीस है उसके हम झिरी नहीं निकालने वाले हैं, क्योंकि ये झिरी इसके नीचे नीचे ही वो पीस लगने वाला है। तो इस तरीके से हमने ये तीनों पीस के झिरी निकाल दी है और अब हम क्या करने वाले हैं, इस बॉक्स को ठोक लेते हैं। जो हमने आठ इंची वाले पीस काटे तो इसको नीचे की तरफ ठोकेंगे और जो अपने बारह इंची वाले पीस है इसको हम ऊपर की तरफ से इसमें फिक्स कर देते हैं। तो ये लगभग अपना जो ToolBox है बारह इंची बाई नौ इंची का बन जाएगा। और हम क्या करने वाले हैं, नीचे की तरफ से हम इसके सिक्स एम एम प्लाई से इसको फिक्स कर देते हैं। तो अच्छी तरीके से फेविकोल लगाकर और सत्रह नंबर एक इंच, एक इंची कीली में इसको फिक्स कर देते हैं।
लगभग दोस्तों हमारा ये बॉक्स बनकर तैयार हो चुका है और अब हमको ज़रूरत पड़ेगी टायर की। तो हमने क्या किया है, बारह एम एम प्लाई के ऊपर वाइट पीवीसी सीट को प्रेस कर दिया था और जो अपना लाइट कटिंग करने वाला बेटा आता है दो इंची वाला, इससे की मदद से हम इसमें से चार टायर की कटिंग कर लेते हैं। तो ये लगभग हमारे चारों टायर की कटिंग हो चुकी है। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो इसमें हल्का सा रफ आया है तो इसको दो इंची वाले नट में टाइट करके और इसके ऊपर रेजमाल लगा देंगे ताकि जो अपने टायर की सफाई है वो अच्छी तरीके से आ जाए। लगभग हमारे ये चारों टायर बनकर तैयार हो चुके हैं और अब हमको ज़रूरत पड़ेगी एक इंची वाले टायर की। तो हमने क्या किया है, बारह एम एम के पीस के एक लेमिनेट लगाकर और एक इंची वाला जो राउंड बेट आता है इसमें से हम दो तीन टायर की कटिंग कर लेते हैं। तो ये लगभग हमारे तीनों पीस की कटिंग हो चुकी है। और दोस्तों अब हम क्या करने वाले हैं, जो अपना बॉक्स है इसके हम चारों तरफ लेमिनेट को प्रेस करने वाले हैं। तो अच्छी तरीके से फेविकॉल लगाकर और इसके ऊपर लेमिनेट को रख देंगे और वापस से एब्रो टैप की मदद से इसको प्रेस कर देते हैं। दोस्तों जब तक हम इस बॉक्स के लेमिनेट को प्रेस कर रहे हैं तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप हमारा वीडियो कहाँ से देखते हैं, ताकि हमको भी पता चल सके कि हमारा वीडियो कहाँ कहाँ तक देखा जाता है। तो कुछ इस तरीके से हमने इस बॉक्स के चारों तरफ लेमिनेट को प्रेस कर दिया है और अब हम इसको सूखने देते हैं। तो जब तक ये बॉक्स सूख रहा है तो हमारे पास जो टायर था इसके अंदर दो सूत वाला बोल्ट डालकर और जो इसकी बाहर की ढेबरी टाइप का आता है इसके हम निशान कर लेते हैं पेन से और इसको निकाल कर इसके अंदर हम इस नट को धंसाने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, दो सूत वाली चौरसी से इसके अंदर खड्डा कर लेते हैं, जो अपना नट की ढेबरी है वो इसके अंदर लेवल आ जाए। तो कुछ इस तरीके से हमने इनके चारों पीस के इस तरीके से खड्डे कर लिए हैं। दोस्तों दो पीस के हम लगाने वाले हैं ढेबरी और दो पीस के लगाने वाले हैं नट बोल्ट। तो हम क्या करेंगे, इसके अंदर नट बोल्ट डालकर और वापस से हथौड़ी की मदद से इसको टाइट टाइट इसके अंदर फंसा देते हैं और दो ढेबरी भी हम इस टायर के अंदर फंसा देते हैं और बाहर की तरफ से हमको इसको लेवल करना पड़ेगा। तो कुछ इस तरीके से ये लेवल हो चुका है। अब दोस्तों हम क्या करने वाले हैं, जो हमने टायर के अंदर नट बोल्ट फंसाया था तो इसके छः कॉर्नर बन रहे हैं। तो हम किसी सीधी पट्टी की मदद से इस पर तीनों लाइन को खींच लेते हैं और उसके बाद हम इस पर पासवर्ड छः अंक का लिख देते हैं। तो ये नंबर हमने लिख दिए हैं। उसके बाद जो रूटर मशीन के अंदर बी बिट आता है उसकी मदद से हम इसके छः नंबर को इसके ऊपर लिख देते हैं ताकि ये अपना नंबर जो है वो मिटेगा नहीं। तो ये लगभग हमारे छः नंबर बन चुके हैं जैसे कि आपको नज़र आ रहे होंगे। और उसके बाद हम इसमें हल्का सा पेन चला देते हैं ताकि अपने जो दिखने में आसानी हो जाए। कुछ इस तरीके से हमने दोनों पीस को तैयार कर लिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, हमारा लेमिनेट सूख चुका था तो इसके अंदर सिक्स एम एम को फंसा कर और जो अपना सिक्स एम एम का एक्स्ट्रा पीस है इसको यहाँ निशान करके और इसका जो एक्स्ट्रा माल है इसको कटिंग कर लेते हैं।
तो ये लगभग हमारी ये कटिंग भी हो चुकी है। और अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे जो कॉर्नर बन रहा है इसके कलम निकालने वाले हैं। तो जो 45 डिग्री वाली गुनिया आती है उससे निशान करके, और दोस्तों हम इसकी कटिंग करने वाले हैं एक्सो ब्लेड से, क्योंकि आरी के मुकाबले जब अपन एक्सो ब्लेड से माइका को कटिंग करते हैं तो किपची कम आती है। तो इसी तरीके से हमने एक पट्टी और काट रखी है सिक्स एम एम की, और उसके भी एक धार पर लेमिनेट को प्रेस कर दिया था। तो इसके भी हम इसको कटिंग करके और इस चीप को भी हम कलम में मिला देते हैं। और दोस्तों इस चीप को हम बाद में लगाने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको अभी साइड में रख देते हैं। उसके बाद जो अपनी बॉर्डर बन रखी है तो इसके ऊपर हम लगाने वाले हैं वाइट लेमिनेट। तो हमने क्या किया है, इसके तीनों पीस को कटिंग कर लिया है और वापस से फेविकॉल लगाकर और एब्रो टेप की मदद से इन तीनों पीस को प्रेस कर देते हैं। लगभग दोस्तों हमारी तीनों बॉर्डर लग चुकी हैं और हम इसको अच्छी तरीके से सूखने देते हैं। सूखने के बाद इसका एब्रो टेप निकाल कर और इसके अच्छी तरीके से सफाई लगा देते हैं। तो हमने इसकी हल्की सी रंदा से सफाई लगा ली थी और जो इसकी धार होती है इसको हम कानर की मदद से हल्का सा राउंड कर देंगे ताकि अपने लगने वगने का चांस ना रहे। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको सारी सफाई कर ली है। और अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमने सिक्स एम एम का पीस बनाया था इसके भी हम तीन धार को हल्के से रंदे की मदद से टेपर कर लेते हैं ताकि जब हम इसके अंदर इसको डालें तो ये अंदर की तरफ फंसे ना। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये वाला भी पीस तैयार हो चुका है। और जो हमने एक सिक्स एम एम की पट्टी काट रखी थी तो इसके भी फेविकॉल लगा कर और इसके अंदर कीली की मदद से इसको भी फिक्स कर देते हैं। तो हम इसकी कीली पूरी नहीं ठोकने वाले हैं क्योंकि ये दोनों सिक्स एम एम के अंदर कीली बाहर निकल जाएगी। तो हम क्या करेंगे, इस ढक्कन को खोल कर और जो अपनी कीली बड़ी है तो इसको पकड़ की मदद से कटिंग करके और वापस से इसके अंदर ठोक देते हैं। और दोस्तों हमने इसके लेमिनेट की बॉर्डर को भी तैयार कर लिया था, इसको भी हम प्रेस कर देते हैं और वापस से इसको एब्रो टेप लगा देंगे और इसी जगह पे इसको छोड़ देंगे ताकि जो अपनी कलम है वो अच्छी तरीके से मिल जाए। तो जब तक ये सूख रही है तो अब हम क्या करेंगे, इसके एब्रो टेप लगा कर और इसके ऊपर से हम हॉल करने वाले हैं। अब दोस्तों हम इसके निशान करने वाले हैं, तो हम नीचे की तरफ से पौने दो इंची पर निशान लगा लेंगे और दोनों साइड से भी पौने दो दो इंची पर निशान लगा लेंगे। और उसके बाद हम इसको लाइन से सीधा खींच लेंगे और खींचने के बाद जो अपने निशान का पॉइंट बनता है उस जगह पे पंच करके और दो सूत वाले बिट से इसमें हॉल कर लेते हैं। दोनों हॉल को निकाल लेंगे अच्छी तरीके से। लगभग दोस्तों हमारा ToolBox बनकर तैयार हो चुका है। बस अब हमको जो पासवर्ड वाला सिस्टम है इसके अंदर इसको फिट करना है। तो हम क्या करेंगे, जो अपना पासवर्ड वाला टायर है इसको बाहर रख दिया है और उसके बाद हमने जो एक इंची के टायर काटे थे इसके अंदर डालकर और जो अपना ढेबरी वाला टायर है इस बोल्ट के ऊपर इसको टाइट कर देते हैं। और उसके बाद हम इसके अंदर एक एक वायसर डाल देंगे और उसके बाद हम इसके ऊपर भी एक ढेबरी को टाइट करने वाले हैं, ताकि इससे होगा ये जो अपन ढेबरी टाइट करेंगे तो जो अंदर वाला टायर है वो घूमेगा नहीं। तो कुछ इस तरीके से हम इस टायर को भी चाबी की मदद से टाइट कर लेते हैं।
लगभग दोस्तों हमने अंदर वाले सिस्टम को अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, इसका पासवर्ड चुनने वाले हैं। तो जो भी अपन पासवर्ड रखना चाहते हैं तो उस जगह पे इसको सेट कर लेंगे और उसके बाद जो अंदर वाला टायर है उस पर पेन से निशान कर लेते हैं। तो ये दोनों हमने निशान कर लिए हैं और उसके बाद हमको ये सिस्टम वापस से खोलना पड़ेगा। तो इसको हम खोल देते हैं। और दोस्तों जो अपने दोनों टायर हैं इसको हम कटर मशीन की मदद से इसमें दोनों कट निकाल लेते हैं और उसके बाद जो अपना सिक्स एम एम का पीस है इसके अंदर इसको डालकर और जो अंदर वाला टायर है उस बॉर्डर से इसको टच करके इस पर पेन से निशान कर लेते हैं और जो अपना हॉल का सेंटर है उस जगह पे भी गुनिया से निशान कर लेते हैं। और उसके बाद जो अपना पॉइंट बनाया है उस पर पंच की मदद से निशान कर लेंगे और वन एट के बिट से इसमें दो हॉल निकाल लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने ये दोनों हॉल निकाल लिए हैं और वापस से हमारा जो पहले वाला सिस्टम था उसको वापस से टाइट कर लेंगे उसी तरीके से। दोस्तों हमने इस सिस्टम को वापस से फिट कर दिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, जो हमने टायर के अंदर खांचा निकाला था तो इसके जो कट है इसके ऊपर की तरफ रख कर और इसके अंदर सिक्स एम एम का पीस डाल देते हैं और वापस से दो पेच टाइट कर देते हैं। और देखिए कुछ तरीके से ये खुल रहा है और जो अभी हमारा जो पेच बड़ा है तो हम इसको कैलेंडर की मदद से कटिंग कर देते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने दोनों स्क्रू को कटिंग कर लिया है और उसके बाद हम क्या करेंगे, प्लास की मदद से दोनों स्क्रू को टाइट कर देते हैं ताकि जो अपना ऊपर की तरफ से अपने दोनों स्क्रू लेवल हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको लेवल कर लिया है और उसके बाद हम इसको बंद करके देखते हैं और इसको दोनों को पासवर्ड को सही जगह पे सेट करके और इसको बंद कर देते हैं। तो कुछ इस तरीके से ये बॉक्स हमारा बन चुका है और कुछ हम इसके अंदर टूल डाल कर और वापस से हम इसको बंद कर देते हैं। तो हमने कुछ इसके अंदर टूल डाल दिए हैं और इसको बंद कर देंगे और हम इसका पासवर्ड लगा देते हैं तो ये खुलेगा नहीं, और जब इसका पासवर्ड सही होगा तभी ये बॉक्स खुलेगा, अन्यथा नहीं खुलेगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।